कुछ ऐसी टिफ्स जो बहुत ही ज़ादा यूनिक है और आपकी बहुत ही ज़ादा काम में भी आएंगी और अगर इस बहतरीन टिफ को अगर आप एक बर देख लेंगे तो ट्राइ ज़रूर करेंगे कैसे हो आप सभी लोग आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं अब देखिए नेकलेस हमें पहनना है तो नेकलेस पहनते टाइम इसका जो डोरी यान की टार्सल यह तूट चुका है या तो फिर किसी-किसी नेकलेस में आप देखे होंगे हूंक होती है वो तूट चुकी है अब इसको लगाने में बहुत दिक्कत हो रही है कैसे हम लगाएं अचानक सा क्या हम करें तो इसके लिए छोटा सा उपाई लेकर आ चुकी हूँ उस टाइम आपको क्या करना है आपको लेना है एक छोटा सा सिप्टी पिन छोटा लीजिएगा ताकि ज्यादा फोकास में ना आए और ये पीछे साइड रहता है तो ये छुप कर देना तो चलिए आप देख लेते हैं अगला यूस्पूल टिप अब इसके लिए हमने ले लिए हैं एक पुराना लैगिंग अब लैगिंग का एक छोटा सा पट्टी हमें काट लेना है ठीक है देखिए एक कुछ इस तरह से एक पट्टी हमने काट लिए है अब इस पट LIA है अविस तार को इसमें हम सेट करेंगे कुछ इस तरह से तो कुछ इस त traffaut आद लेना है और आप करने की बाद इसको डाइचल लिए भाजना भी है तो बागने के लिए मैं यहां depending का इस्तमाल करा है जब जेटीं से लपएट दूंगी इस लपएटने के दी हूँ और एक चोटा सा टूल बनके तयार हो चुका है उपर से मैं एक रवर्बन भी चड़ा दी हूँ ताकि अच्छे से फिक्स हो जाए और इसको ना पर्मान तरीके से में यूज कर पाऊं तो यह चोटा सा डस्टर बनके तयार हो चुका है देखे कितना क्यूड लग र घर में मिक्सी का यूज करते ही है तो मिक्सी को जब हम क्लीन करते हैं तो आप देखे होंगे जहां पर हम जार को रखते हैं मिक्सी जार को वह जगा बहुत ही जादा चोटा होने के वज़े से उस जगा को हम पॉपर तरीके से क्लीन नहीं कर पाते हैं लेकिन अगर इस तरह गल के तूटने लगता है जिस कारण हम लोग का बरतन खराब हो जाती है और इसलिए हमें मजबूरन उसे फेक ना पड़ता है तो इसके लिए बहुत बढ़िया सा उपाई लेकर आ चुकी हूँ आपको लेना है निल पेंट टांस्पेरन बाला निल पेंट लीजिएगा अधर करने के कारण क्या होगा इसकुरू में जंग बिल्कुल भी नहीं लगेगा और जंग नहीं लगेगा तो फिर इसकुरू गलेगा नहीं गल के टूटेगा भी नहीं और आपका बरतन लॉंग टाइम चलेगा है ना बड़ी आइडिया आई होप यह तीप आपको बहुत पसं तो पूरंद गुंदा हुआ आटा ले लेना हैं गुंदा हुआ आटा को आप इसस तरह से जला हुआ हिस्था में लगा दीजिए क्यूंकि बुराना जमाने में दादी ना नी लोग इस तरह का इस और आपकी यह जगह कएगा तो छली अब देख लेते हैं अगला येस तो यहाँ पर white tablet लेना है, colorful tablet बिल्कुल भी नहीं लेना है, ठीके, ध्यान रखिएगा, तो यहाँ पर मैं parasitamel tablet ली हूँ, तो फिर comment में पूछा जाएगा कि tablet का नाम बताओ, तिसलिए tablet का नाम में बता दी, अब tablet को जब इस तरह से हम पानी में डालेंगे ना, तो यह बहुत ही अच्छी तरीके से मिल जाएगा, अलग से इसका powder बना के इसमें डालने की जरुवत नहीं पड़ेगी, अब इस पानी को मैंने तयार किया है white कपड़ा को धोने के लिए, तो अकसर ऐसा होता है कि हमारे पास white color का कपड़ा होता है, और white कपड़ा बहुत जल्दी dull पर जा इस पिलापन को हटाने के लिए ये solution बहुत ही useful है, अगर आपके पास white color का कपड़ा है, वो डल पर चुका है, एक बार इस solution का इस्तमाल आप जरूर करके देखें, तो बस इसी तरह से हमें tablet का ही इस्तमाल मैंने यहाँ पर किया है, detergent powder या detergent बगरा बिल्कुल मैंने नहीं तो इसी तरह से आप देखिएगा इसका जो पिलापन है, इसका जितने भी डलने से वो remove हो जाएगा, क्यूंकि ये solution बहुत ही असरदर होती है, क्यूंकि जब इसको हम इस तरह से 10-15 मिट के लिए विगने के लिए छोड़ते हैं ना, उसी में जितने भी इसका गंदेगी है जितने भी पिलापन है, उसको ये solution काट देती है, बहुत ही अची तरीके से, अब हमें क्या करना है, इस solution से कपड़े को हम इस तरह से निचोड के निकाल लेंगे, निकालने के बाद साफ पानी से इसको खंगाल के, इसको सूखने के लिए हम डाल देंगे, ठीके, तो इस त देखिए हमारे घर में जो पौदे होते हैं, पेड़ पौदे, वहाँ पे इस तरह से पानी को डालना है, तो देखिए का प्लांट को जो पत्ता है, उसमें जो कीड़ा लगता है, उसको भगाने के लिए ये solution है ये बहुत ही काम में आएगा, तो बस इस तरह से आप पौद इसका यूज हम क्या से लेंगे, तो जैसे कि अभी समर सिजन आ चुका है और विंटर क्लोथ को हम इसको अंदर डाल के रखते हैं, तो उसको इस तरह से अंदर डाल के ना रखके, अगर उसको आप बढ़िया तरीके से पैक करके रखो, तो बहुत बढ़िया रहता है, तो इस पुराना पीलो कबर का इस्तमाल करके इसको हम बहुत ही बढ़िया तरीके से इस तरह पैक करके रख सकते हैं, और इसका खासियत यह है कि अलग-अलग पीलो कबर में आप अलग-अलग मेंबर का कपड़ा रख सकते हैं, जैसे कि देखिए इस पीलो कबर में मैं अपना मेरा जितना सौल था है उसको मैंने रखा है अब नेक्स्ट यार जब हमें इसको निकालना होगा ना तो मुझे याद आजेगे इसमें मेरा कपड़ा रखा हुआ है और आप चाहें तो नाम मेंशन करके भी रख सकते हैं इसे की बहुत सुविदा होगा तो इस तरह से इतना आपको ढूनना नहीं पड़ेगा है ना बड़िया आइडिया आई होप यह आइडिया भी आपको अच्छा लगा है इसी के साथ आज का वीडियो का एंट भी में यही पे कर रही हूँ आई होप आप सभी को आज का वीडियो यूस्पूल लगा है वीडियो यूस्प झाल झाल